हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? और ReenaKitchen में आपका स्वागत है। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम बनाएंगे कुरकुरे। कभी भी आपके बच्चे अगर जिद करें ना कि हमें बाहर का कुरकुरे खाना है, तो आप उसे एक बार ज़रूर से बना के खिलाइएगा ये कुरकुरे। तो इसे बनाने के लिए ना बहुत ही सिंपल तरीका की रेसिपी शेयर करूँगी आप लोग के साथ में। तो इसे बनाने के लिए हमें कुछ भी नहीं चाहिए होंगे, हमें चाहिए होंगे चावल का आटा, जो घर में हमेशा हम लोग के पास होता है, वही चीज़ से आज हम बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने आधा कप चावल का आटा लिए हैं, ठीक है। हमने सिर्फ आधा कप चावल का आटा लिए हैं, ये देखिए इस तरीके से। बस तो इस तरीके से हमने नाप के रख लेंगे। और नॉर्मल चम्मच जो होता है ना घर में, उसी चम्मच से हम दो चम्मच इसमें बेसन ऐड कर देंगे। उसी चम्मच से एक चम्मच हम गेहूं का आटा ऐड कर देंगे, ये देखिए बस। और इसमें हम आप ऐड कर देंगे टेस्ट के अनुसार नमक। आप एक बार ट्राई करिएगा, फिर आप हमें बताइएगा कैसा लगा ये रेसिपी। आप लोगों को बहुत बहुत अच्छा लगता है खाने में, और बच्चों का तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होता है। तो हर दिन आपके बच्चे हो या हमारे बच्चे हो, उन लोग को बाहर का खाना ज़्यादा पसंद आता है। वो जिद पकड़ के बैठे रहते हैं कि हमें बाहर का ही कुछ खाना है। तो इस चीज़ के ध्यान रखते हुए में आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो पानी की क्वांटिटी हम बता दें कितना है। तो हमने आधा कप हमने लिए थे चावल का आटा, तो उसी कप से यानी कि एक कप हमने टोटली इसमें पानी ऐड किए हैं। आधा कप से देखो तो दो कप, और एक कप से नापेंगे तो एक कप, ठीक है। तो आधा कप हमने जिस कप से हमने चावल लिए थे ना, उसी से हम दो कटोरी चाहे दो कप जितना भी हो उतना हम पानी ले लेंगे और इसको इस तरीके से पानी डालते डालते इस तरीके से घोल सा तैयार कर लेंगे। आप गैस पर चढ़ाएंगे इसको और गैस की आंच को धीमी रखते हुए यानी स्लो रखते हुए हम इसको चलाते रहेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए इसको पकाना है। चार से पाँच मिनट देखेंगे इस तरह से ठीक होना स्टार्ट हो जाता है। ये देखिए धीरे धीरे ये पकना स्टार्ट हो गया है। तो ये सरप्राइज़ था सानवी के लिए, उसे बहुत बहुत पसंद भी आया। जब भी बच्चे आपके जिद करें ना कि हमें स्कूल नहीं जानी है, तो आप उनको ये बताइए कि आप जाओ स्कूल से आना तो आपके लिए हम कुछ अच्छा सा बना के रखेंगे, क्योंकि मैं यही करती हूँ। तो सोचिए आप लोग के साथ में भी इसकी रेसिपी शेयर करूँ। अगर आपको बच्चे को खुश करना है तो क्या-क्या बना के आप उन्हें खिला सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से सारे जो है हमारे चावल का आटा एकदम थिक हो गया है। इस तरीके का चाहिए होंगे हमें। ये देखिए इतना सूखा हमको रखना है इसको। अब इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर देंगे, ऊपर नीचे करके चला देंगे जिससे कि जल्दी से ये ठंडा हो जाए। ये देखिए इस तरीके से ये ठंडा होने तक का हम वेट करेंगे। इतना ठंडा होना चाहिए कि हाथ में ले तो सह सका हाथ हमारा। तो हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, एकदम छोटी छोटी सी इस तरीके से लोइयाँ लेंगे और बस अपनी उंगली पर घुमाते हुए इस तरीके का कुरकुरे का शेप दे देंगे। अभी तो हम कुरकुरे का शेप दे रहे हैं, आप चाहें तो इसको कोई भी और भी शेप दे सकते हैं। आपके बच्चे को जो पसंद है स्टार वाली बना दीजिए, जो भी शेप बनाना है आप बना के उसे दे सकते हैं।
इस तरीके से कोई भी सेब बन के तैयार हो सकता है, लेकिन हमें कुरकुरे बनाना था क्योंकि हमें बेटी को देना था सरप्राइज़। तो ये देखिए कुरकुरे इस तरीके से हम बना के स्टोर कर लेंगे पहले, यानी बना के सारे आटे का हम रख लेंगे। किससे आसानी होगी हमें फ्राई करने में। ये देखिए इस तरीके से पतला पतला सा उंगली की हेल्प से इस तरीके से हम कुरकुरे तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना, बहुत बहुत ही अच्छा लग रहा था देखने में, बनाने में बड़ी मज़ा आ रहा था इसको। तो बस इस तरीके से हम पूरा कुरकुरे बना के रख लिए हैं। अब एक तरफ हमने कढ़ाई में तेल रख दिए थे गर्म होने के लिए, तेल गर्म हो गया है। तो बस फटाफट इस पर हम तेल में डालते जाएंगे और बस इस गोल्डन ब्राउन होने तक को हम फ्राई करेंगे। जब तक कुरकुरे क्रिस्पी नहीं हो जाता है तब तक इसे हमें फ्राई करनी है। ये देखिए इस तरीके से अब इसे चलाते रहेंगे, ऊपर नीचा करते रहेंगे और बस इसको गोल्डन होने तक को हम फ्राई करके निकाल लेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आई होंगी ये रेसिपी हमारी। तो अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर आप हमें इंस्टा फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को फॉलो कर लें। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको ऊपर नीचे चलाते चलाते अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक को फ्राई करेंगे। ये देखिए इसका कितना अच्छा कलर आ गया है, एकदम कुरकुरे जैसा कलर भी आ गया है। ये देखिए इस तरीके से। तो बस जब इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इसे तेल से बाहर निकाल लें। बहुत इसमें एक भी तेल नहीं रहेगा, जैसे मैंने एकदम सूखा जैसे निकालोगे तेल से जैसे लगे अपने आप की बिना तेल का है, इस तरीके का ये हो जा रहा था। तो ये देखिए इस तरीके से हमने कुरकुरे निकाल लिए हैं। अब बाकी क्या करेंगे, दूसरा जो है आधा कुरकुरे हमने तो फ्राई करके निकाल लिए हैं, आधा बच गया था तो उसको भी हम इस तरीके से तेल में डालेंगे और इसको भी गोल्डन ब्राउन होने तक को हम फ्राई कर लेंगे। तो इसको भी क्या करना है ना, च-, हाँ, तेल में डालने के बाद इसको चलाते उलाते पलटते अच्छे तरीके से इस तरीके गोल्डन ब्राउन करना है। ये देखिए इस तरीके से बस। तो हमारी कुरकुरे जो है एकदम बन के तैयार है, पूरा एकदम बाउल भर गया था। तो इसको आप करेंगे साइड में, बड़ा सा हमने परात ले लिए थे इस तरीके का। इसमें बहुत ही टेस्टी इसका ना चटपटा सा मसाला बनाएंगे जो कि हमारी फैमिली को बहुत बहुत पसंद है। अगर उसे कुछ नहीं भी चाहिए होंगे ना तो ये मसाला उसे हम बना के देते हैं तो अक्सर वो इस तरीके से उंगली में लेकर चाटती है, उसको काफ़ी पसंद आता है। तो इसमें हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर सिर्फ कलर लाने के लिए। फिर इसमें डाल देंगे काला नमक टेस्ट के अनुसार, ध्यान रखें पहले भी हमने इसमें डाले थे और आगे भी हमें चाट मसाला डालना है तो उस हिसाब से नमक डालें। फिर हमने आमचूर पाउडर डाल दिए हैं, थोड़ा सा खट्टा खट्टा लगता है तो अच्छा फ्लेवर आता है। फिर हम इसमें चाट मसाला ऐड कर दिए। अब इन सभी चीज़ों को इस तरीके से अच्छे से हम मिक्स करेंगे। ये देखिए तो आज की रेसिपी हमारी पूरी हुई। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएंगी। तो आप बना के इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, अपने बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और आपके बच्चे खा के काफ़ी खुश होंगे। तो ये देखिए हमारा कुरकुरे जो है आज का बन के तैयार है। ये देखिए इस तरीके से। तो कल आपसे हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग बनाएं, एंजॉय करें। तब तक।